वहीं NDMC की मीटिंग का एक वीडियो ट्वीट कर बीजेपी दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल पर मीटिंग से भागने का आरोप लगा रही है। वहीं इसको लेकर बीजेपी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर केजरीवाल पर तमाम आरोप लगाए हैं, जहां दिल्ली बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष adesh gupta ने कहा कि केजरीवाल से जब असली सवाल पूछे गए तो वो भाग खड़े हुए।
दिल्ली की एक महत्वपूर्ण सिविक एजेंसी NDMC के मेंबर पदेन सदस्य के नाते मुख्यमंत्री जी उस मीटिंग में आते हैं और एक नई फिल्म हमें देखने को मिली है, भाग केजरीवाल भाग। और वो भी तब भाग जब वो जनता के सवाल उनके ऊपर उनसे पूछे जा रहे थे। उनसे पूछा जा रहा था कि दिल्ली के नई दिल्ली विधानसभा के सदस्य के नाते आपने यहाँ पर स्कूलों के लिए क्या किया, आपने यहाँ सफाई कर्मी हैं उनके लिए, उनकी समस्याओं के लिए क्या किया, आप दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं और साथ में नई दिल्ली विधानसभा के सदस्य भी हैं, आपने यहाँ के कर्मचारी जो अधिकांश संख्या में यहाँ रहते हैं उनके वेलफेयर की जब समस्याएं आई तो आपने उनसे उनको पीठ दिखाई, यानी भाग गए। जब दिल्ली के अंदर जल बोर्ड घोटाला होता है, पानी की समस्या होती है, तो उससे भागते हैं वो। दिल्ली के अंदर जब गेस्ट टीचर के अपॉइंटमेंट और वेलफेयर की बात होती है तो वो उससे भागते हैं। दिल्ली के अंदर शिक्षा विभाग के अंदर घोटाला हो, कमरों का घोटाला हो, या फिर स्कूलों में टीचर्स की, प्रिंसिपल की, वाइस प्रिंसिपल के अपॉइंटमेंट की बात हो, उन सवालों से वो भागते हैं। दिल्ली के अंदर जिस तरह से ड्यूसिप घोटाला हुआ उसके जवाब देने से वो भाग रहे हैं। हर जनता से जुड़े सवाल से वो हमेशा भागते रहे हैं। आज दिल्ली की जनता ने ये पहचान लिया है केजरीवाल जी कि आप सिर्फ जनता के सामने प्रचार और प्रचार उसी में मस्त रहते हैं, अपनी फोटो दिखाओ और प्रचार करो, यही एकमात्र एजेंडा केजरीवाल जी आपका है।